नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में पूर्व सांसद अकबर अहमद डम्पी के बारे में बताएंगे। 30 जून 1948 को जन्मे अकबर अहमद डम्पी आजमगढ़ में जन्मे। इनके पिता का नाम इस्लाम अहमद है। अकबर अहमद डम्पी ने देहरादून केनिंग कॉलेज से बीए और सीए तक की शिक्षा प्राप्त की है। 28 दिसंबर 1990 को नैना अहमद के साथ इनका निकाह हुआ। बात करें अकबर अहमद की डम्पी की राजनीति और शख्सियत के बारे में तो आजमगढ़ के बड़े खानदान से ताल्लुक़ रखते हैं अकबर अहमद डम्पी। इनके पिता इस्लाम अहमद आईजी पुलिस रह चुके हैं। अकबर अहमद डम्पी संजय गांधी के बहुत ही करीबी दोस्त थे और संजय गांधी के बहुत ही करीबी माने जाते थे। अकबर अहमद डम्पी बहुजन समाज पार्टी के बड़े फायर ब्रांड नेता हैं। अपने विवाद विदित बयानों के कारण काफ़ी चर्चा में रहते हैं अकबर अहमद डम्पी। 1980 में पहली बार विधायक बनकर विधानसभा पहुंचे अकबर अहमद डम्पी, जिसके बाद राजनीति में आगे बढ़ते चले गए। उन्नीस सौ नवासी में दूसरी बार विधानसभा का चुनाव जीतकर विधानसभा पहुंचे। अकबर अहमद डम्पी आजमगढ़ के दबंग और लोकप्रिय नेता के तौर पर जाने जाते हैं। पूर्वांचल में मुस्लिम के बड़े नेता हैं अकबर अहमद डम्पी। उन्नीस सौ अट्ठानबे में हुए उपचुनाव में पहली बार बसपा से सांसद बनकर दिल्ली पहुंचे। इसके बाद एक बार फिर 2008 में जब उपचुनाव हुआ तो फिर बसपा से सांसद बनकर दिल्ली पहुंचे अकबर अहमद डम्पी। अकबर अहमद डम्पी दो बार उपचुनाव में सांसद बनकर दिल्ली पहुंचे। बसपा के बड़े नेता हैं अकबर अहमद डम्पी। दोस्तों, अगर आपको इनके बारे में ये वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत।